Hello friends, welcome to ACS your education mentor. What is NEET counseling and how do we get a medical college? Neet counseling क्या होती है, कैसे करी जाती है? पहले पार्ट का आपका काम हो जाएगा जब आप अपना एग्ज़ाम दे के आओगे पाँच मई को। ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होगा जिसमें आपका टारगेट रहता है कि to produce a maximum numbers according to your knowledge. इसमें जो एग्ज़ामिनर्स होते हैं, जो गवर्नमेंट होती है, पंद्रह लाख बच्चों में से बेस्ट बच्चों को छाटेगी उनके नॉलेज के अनुसार पे। जैसे आपके अंदर नॉलेज होगी एज अ गिफ्ट पे आपको उस हिसाब से नंबर्स मिलते हैं। इसके बारे में आप लोगों को पता ही है। तो पहला पार्ट का एग्ज़ामिनेशन तो आप लोग क्वालिफाई कर लोगे पाँच मई को। जैसे जिस बच्चे के पास नॉलेज होगी एग्जैक्टली वैसे ही स्कोर आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये एक सिंपल सा स्ट्रेट लाइन फॉरवर्ड आंसर है इसके लिए। जो भी लाइक बोलते हैं कि नंबर कम आएगा, ज़्यादा आएगा, पेपर टफ होगा, एक्स वाई जेड जिसकी वजह से ऐसा हुआ, these are just all excuses जो इसके बीच में डाला जाता है, ये इसके सब सेंटेंसेस हैं। बट जो मेन काम होता है गवर्नमेंट का और या एग्जामिनर का, to check the level of knowledge of a particular students. तो जिसके पास नॉलेज की कमी है, जो कम पढ़ रहा है, बट ऑब्वियस सी बात है पेपर उसके लिए टफ है। जो एक कंफर्टेबल जोन में नॉलेज को रख के चल रहा है, बट ऑब्वियस सी बात है पेपर उसके लिए ईजी है। तो ये टाइम डिसाइड करेगा जैसे आप इस टाइम को यूटिलाइज करते हो। If you want to like only think and think and think कि ऐसा होगा वैसा होगा, by thinking nobody can make a Rome और nobody can ever achieve a success. आज तक किसी ने भी सक्सेस को पाया नहीं, केवल सोच के करने से बिल्कुल पाया जा सकता है अगर आप करना चाहो तो। तो इस तरह से आप अपने टाइम को यूटिलाइज़ कर सकते हो। पाँच मई के बाद आप लोग के पास जो भी स्कोर आता है उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ स्टार्ट हो जाती है। एक नया लेवल का एग्ज़ाम होता है आपका, जिसके बारे में ज़्यादातर स्टूडेंट्स और पेरेंट्स नहीं जानते हैं, जो उससे फर्स्ट टाइम मीट करेंगे। ये होती है काउंसलिंग। काउंसलिंग में भी आप लोग देख रहे हो कि ये सेकंड, एक ये सेकंड लेवल है जहाँ पे एक बच्चों को फ़िल्टर किया जाता है। फर्स्ट लेवल में बच्चे फ़िल्टर हो जाएंगे, जिनके पास अच्छे नॉलेज है उन लोग का स्कोर निकल के आ जाएगा, जिससे बच्चों की ग्रेडिंग पता चल जाएगी। But counselling is a like, आप एक समझ लो कि एक, हम जैसे हम लोग गेम खेलते हैं तो अलग-अलग लेवल होते हैं, तो ये एक ऐसा लेवल है जहाँ पे स्टूडेंट को फ़िल्टर किया जाएगा। पंद्रह लाख उन्नीस हज़ार बच्चे इस बार नीट के एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो इसमें लगभग आप ये मान के चलो कि आठ लाख, कम से कम आठ लाख बच्चे होने चाहिए जो दो हज़ार से में इस नीट के एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे। बट अगर हम यहाँ पे बात करते हैं MBBS और BDS में एडमिशन लेने के लिए, स्पेशली अगर हम MBBS के बारे में लेके चलते हैं तो फॉर MBBS अगर हम गवर्नमेंट सेक्टर को, प्राइवेट सेक्टर को, डीम्ड कॉलेज को, जितने भी अलग अलग टाइप के कॉलेजेस होते हैं, सबकी भी total number of seats India में देखते हैं तो that are less than sixty two thousand as of now. अभी तो बासठ हज़ार से कम है। ऐसे वादे हैं, प्रोमिसेस हैं कि कॉलेज बढ़ सकते हैं, बढ़ेंगे भी तो आप थोड़ा बहुत बढ़ा के भी आप डाटा ले सकते हो। You can take the data of sixty five thousand, ठीक है, कि पैंसठ हज़ार सीटें होंगी। तो पैंसठ हज़ार सीटें हैं, आठ लाख बच्चा है, सब क्वालिफाई है, तो पैंसठ हज़ार ही लोग पहुंच पाएंगे अपनी सीट्स तक। This is very much clear, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को कि finally sixty five thousand students will get the seat in the respective college and rest more than seven lakh students will not be able to get the seat in the respective college. ठीक है, तो यहाँ पे आपका काउंसलिंग सर्च इंजन की तरह काम कर रही है। काउंसलिंग में गवर्नमेंट हमको सारी डिटेल्स मोस्टली बता देती है, तो हम उसको समझते कैसे हैं। जैसे कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की बुक आप लोग के पास सभी के अपने पास है, किसी के पेरेंट ने पार्शियलिटी नहीं करी है बुक्स या कंटेंट देने में, अच्छे से अच्छे टीचर दिए गए हैं, बट आप उसको समझते कैसे हो, पढ़ते कैसे हो, यहाँ पे you are the like subject. ऐसी ही काउंसलिंग होगी आपकी। तो काउंसलिंग के ऐसे कुछ देखा जाए तो खास रूल्स नहीं होते हैं। Rules are actually a very dynamic type of rules कि हर बच्चे के हिसाब से रूल चेंज हो जाता है, हर बच्चे के हिसाब से रूल चेंज हो जाएगा। अगर एक महाराष्ट्र का बच्चा है तो उसकी अलग स्ट्रेटजी होगी, गुजरात का बच्चा है तो he will be having another strategy, Haryana हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, या किसी भी पार्ट का बच्चा है स्टेट वाइज में, तो आपकी स्ट्रेटजी अलग होगी, आपका स्कोर के हिसाब से आपकी स्कोर स्ट्रेटजी अलग होगी। Somebody is having a score of five hundred eighty numbers, उसके लिए सिंपल है कि गवर्नमेंट कॉलेज उठाना है। अब उसके लिए ये चीज़ देखना है कि गवर्नमेंट में हमको बेस्ट क्या मिल सकता है। Somebody is having a score of like five hundred forty और उसके स्कोर उसके स्टेट में वो देख रहा है कि पाँच सौ पचास के आसपास गवर्नमेंट ख़त्म हो जाता है, तो उसके लिए एक अलग क्वेश्चन आएगा कि अब मुझे इस पाँच सौ चालीस नंबर का क्या करना है, इस पाँच सौ चालीस नंबर पे क्या कर सकते हैं। गवर्नमेंट पिछले साल तो मिला नहीं था लेकिन नंबर तो अच्छे हैं, अब प्राइवेट में जाएँ क्या करें, प्राइवेट में जाएँ तो कहाँ जाएँ, कैसे फीस बचाएँ। Somebody is having a normal score of two hundred number, तो उसके लिए एक अलग स्ट्रेटजी होगी कि मुझे सीट तो चाहिए और it is also very much sure कि I can't get the seat in the government Medical College, तो अब मैं कैसे प्राइवेट Medical College में सीट लूँ, because जैसे हम एक क्वेश्चन आता है कि प्राइवेट Medical College में सीट लूँ तो कैसे लूँ, ठीक है, हमको क्या क्या चाहिए आप लोगों को अच्छी तरह से पता है कि अच्छे से अच्छा कॉलेज मिल जाए, ओल्ड कॉलेज हो, अच्छी रेपुटेशन हो, अच्छे हॉस्पिटल हो, अच्छे नंबर ऑफ बेड्स हो, अच्छे नंबर ऑफ हॉस्पिटल पेशेंट फ्लो हो, अच्छी फैकल्टीज़ हो, ये तो हमको सबको ये सब तो चाहिए, बट मिलेगा कैसे, काउंसलिंग को करें कैसे, काउंसलिंग है कौन से नंबर पे फॉर्म को कब फिल करना है, किस, किसकी चॉइस फिलिंग कब करनी है, कहीं पे कोई ऐसी गलती हो गई तो आज की डेट में गवर्नमेंट पेनल्टीज लेती है, सिक्योरिटी पहले डिपॉजिट करा लेती है, एक लाख दो लाख रुपए की सिक्योरिटी है।
तो अगर हमने गलती कर दी, हमारे लिए बात ऑब्वियस सी बात है, बिना गलती करे हो भी नहीं सकता है। तो अगर हम अच्छे से नहीं समझेंगे तो हम कैसे काउंसलिंग करेंगे। तो इस तरह का आपका एक एग्ज़ाम है जिसको आपको क्वालिफाई करना है, इसमें आप चीज़ों को कैसे अच्छी तरह से कर सकते हो, इसके ऊपर लाइट डालते हैं। पिछले साल का रिकॉर्ड देखिए, बट ऐसा कुछ आगे से मत सोच लीजिए कि अभी ऐसा हो जाएगा, ठीक है, हम इस कॉलेज में एडमिशन ले लेंगे। अगर आपके पास कुछ टारगेट्स है, आप कुछ लेके चल लो कि नहीं I want to take admission in this college, तो ये तो आपकी लाइक एक डिज़ायर है, ठीक है, ये तो आपकी एक इच्छा है कि आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो। तो इच्छा करने से तो ऐसे अगर मैं भी बोल सकता हूँ कि I want to open my office in Taj Mahal campus, तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। अगर मैं पैसे भी देता हूँ तब भी पॉसिबल नहीं होता है, because वो हमारे देश की एक धरोहर है, ठीक है, उसकी हम इंसल्ट नहीं कर सकते, उसमें यहाँ पे कॉर्पोरेट चीज़ों को नहीं इंक्लूड कर सकते। तो ऐसे चाहने से सब नहीं मिलता है, हाँ आपके एफर्ट से ज़रूर मिल सकता है। सो आपको काउंसलिंग को बहुत चीज़ें से समझना है, अच्छी तरह से समझना है और उसके हिसाब से कर, करना है काउंसलिंग को। अब ढाई सौ का स्कोर आया, आप देख रहे हो कि ठीक है मुझे डी में भी मिल सकता है, इस दो जगह पे मिल सकता है, तीन जगह मिल सकता है। अब कैसे मिल सकता है, पहले बात तो आपके पास इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, because जो आपके पास इंफॉर्मेशन आती है डिफरेंट सोर्सेज से, वो ऐसा नहीं बोलूँगा कि वो गलत इन्फॉर्मेशन होती है, बट वो आधी इन्फॉर्मेशन होती है। लाइक किसी ने बोल दिया कि यहाँ पे एक महाराष्ट्र में कॉलेज है जिसकी फ़ीस चार लाख रुपए है, आप उनके माइंड ने वो डाटा एक्सेप्ट कर लिया कि चार लाख की फ़ीस है, वहाँ पे एडमिशन ले लेंगे। किसी ने बोल दिया कि केरला में पाँच लाख की फ़ीस है, किसी ने बोल दिया कि हाँ भाई सात लाख रुपये, छः लाख अस्सी हज़ार की फ़ीस आपको कर्नाटक में मिल जाएगी। तो वहाँ पे फ़ीस है, that is not important, वो तो आपके लिए एक रॉ डाटा है, ठीक है। बट वहाँ पे क्या आपको एडमिशन मिल सकता है, that is the interesting question. Admission मिल सकता है तो कैसे मिल सकता है? आप जो काउंसलिंग करने जा रहे हो, क्या वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि एडमिशन मिल सकता है, कि यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है fifty percent I will get a admission in Karnataka और might be fifty percent I would not get a seat in Karnataka. ऐसा भी हो सकता है कि सीट मिले या ना मिले। अगर आप फिफ्टी फिफ्टी की कंफ्यूजन में हो तो एट that same moment आपने वो टाइम निकाल दिया, because जब काउंसलिंग चलती है तो एक ही साथ सारी काउंसलिंग चल रही है, स्टेट्स की, डीम की, ऑल इंडिया कोटा की, सब साथ में चल रही है। तो जो भी करना है परफेक्ट में करना है। आपसे एक राउंड मिस हो गई, आपसे बहुत बड़ी चीज़ मिस हो गई, because हमने देखा कि यहाँ पे आठ लाख बच्चे फाइट कर रहे हैं and around sixty five thousand will be getting a seat. तो probability of getting the seat in eight lakh, under ten percent student will get the seat through counselling, ठीक है। You can say that more than like ninety two percent, ninety three percent, ninety four percent students यहाँ पे अनसक्सेसफुल होने वाला है, जिस हिसाब से हमारे पास सीट्स हैं, ठीक है। तो क्या हम इस पाँच परसेंट जोन में कैसे आएंगे अगर I will be having adequate information about that. जैसे कि लाइक मुझे ये एग्ज़ाम पास करना था लेवल फर्स्ट का, जो मुझे अपना पास करना था, जहाँ पे मैं ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर दे के आया हूँ, तो बुक्स मेरे पास थी बट मुझे नहीं करना आता था, तो मैं हमने एक अच्छे टीचर्स को हायर किया, ऑनलाइन कोचिंग ली या ऑनलाइन मेंटरिंग ली, या मैं किसी कोचिंग में गया, घर से बाहर गया, घर के पास में कोचिंग रखी, पर्सनल ट्यूटर रखा। आप लोग ने अलग अलग, सब बच्चों ने अलग अलग स्ट्रेटजी यूज़ की होगी। You you guys have taken the help from somebody to explain the things to you. आपको ने किसी की हेल्प ली और वो इस चीज़ का एक्सपर्ट था। तो एक्सपर्ट हेल्प लेना एक अलग चीज़ होती है और हेल्प लेना एक अलग चीज़ होती है। तो आप या तो ऐसा एक मेंटर्स हायर करके चलो जो आपके इस लेवल को हाथ पकड़ के आपको क्रॉस करवा दे कि easily you can get the seat. और ऐसा नहीं है, अगर आप खुद से करना चाहो तो that will be a very good thing कि अगर आप खुद से कर सकते हो, for that you have to have a complete knowledge. ठीक है, आप चीज़ों को जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है एमसीसी पे आपकी ऑल इंडिया कोटा और डीम की काउंसलिंग होगी, M C C dot N I C dot in ये वेबसाइट है आपकी, इसको आपको थॉरली स्टार्टिंग से लास्ट तक फॉलो करते रहना है, सारे अपडेट्स देखते रहना है। ठीक है, एंड जो आपकी स्टेट्स की वेबसाइट होगी उसको आपको देखते रहना है, उसके अकॉर्डिंग आपका कैलकुलेशन ऐसा होना चाहिए। लाइक सपोज कर लो आपने देख लिया कि पांच स्टेट में सीट मिल सकती है, आपने एक आइडिया लगा लिया, तो पांच स्टेट का फॉर्म फिल कर रहे हो तो आपको पांच जगह दौड़ना पड़ेगा फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन राउंड, और आपके पास टाइम वही है, सेम डे काउंसलिंग हो रही है, या तो आप उधर कराओ या तो इधर कराओ, एक ही जगह कराओ। ठीक है, अगर हम दोनों जगह पर लेके चल रहे हो तो I am in a state of confusion, मैं कन्फ्यूजन हूँ कि इधर जा रहा हूँ कि उधर जा रहा हूँ, सीट तो मेरे सामने पड़ी है आपके सामने, आपको पता नहीं कि यहाँ पे जाओ आसानी से सीट मिल सकती है। तो ये सब चीज़ों को बहुत देखना रहता है आपको काउंसलिंग में। सो ये सब चीज़ों को देखते हुए काउंसलिंग करिए। ये ज़्यादा ऑप्शंस नहीं निकालने हैं आपको, बेस्ट ऑप्शन निकालना है एंड फाइनल ऑप्शन निकालना है और डेफिनेट ऑप्शन निकालना है कि यहाँ पे मैं जाऊँगा तो मैं सीट लेके आऊँगा। लाइक यहाँ पे मैं इस राउंड की काउंसलिंग में मैं ट्राई कर रहा हूँ, मुझे फर्स्ट राउंड में नहीं मिला, मुझे सेकंड राउंड में नहीं मिला, तो मुझे थर्ड राउंड में मिल जाएगा। थर्ड राउंड के बाद बाबा काउंसलिंग ख़त्म हो गई, अब के मिलेगा, साल गया अब आपका, ठीक है, you have waste your year. तो जो भी करना है you have to do at the accurate time, at the starting of the counselling there will be enormous number of seat, पूरा इंडिया सीटों से भरा होगा। उस समय जो भी आप करते हो you will be getting a better deal at the time of first counselling. In the second round of counselling around 50%, more than 50% of seat would have been finished, वो ख़त्म हो जाएंगी सीटें। उसके बाद भी आप सर्च कर रहे हो तो आप सोचोगे कि सीटें तो कम हो गई तो बच्चे भी कम हो गए होंगे, कैसे बच्चे कम हो जाएंगे? My dear friends, हम देख रहे हैं कि ऐसे 95% से ज़्यादा बच्चे हैं जिनको सीट्स नहीं मिल रही हैं और आप बात कर रहे हो कि सीटें ख़त्म हो जाएंगी। So counselling is also going to a type of examination और टेक्निकल एग्जामिनेशन है ये। This is, यहाँ पे टेक्निकल वर्ड को मत भूलना। ऑनलाइन आपके पास इंफॉर्मेशन रहेंगी, इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट अपने हिसाब से देखता है, बट आपकी समझ कितनी है उस चीज़ों को समझने की, that is a very important thing. आपकी समझ कितनी है चीज़ों को समझने की, ठीक है। आप अपनी मेमोरी को कितना परसेंट यूज़ करते हो, कितना परसेंट आपका प्रिडिक्शन है और कितना परसेंट आपका डेफिनेट वाला है कि हाँ मुझे सीट मिल ही जाएगी, I am, तो आप इस हिसाब से देख के चलो। तो आपका सपोज कर लो किसी का स्कोर है 353 का स्कोर है 300, किसी का स्कोर है 200, किसी का स्कोर है 400, किसी का 500, तो सबके लिए एक अलग-अलग ऑप्शंस अवेलेबल है, बट आपकी नज़र वहाँ तक है कि नहीं है, और है वहाँ तक तो लाइक आप अपनी आंखों से देख रहे हो, आपकी खुद की रिसर्च है कि आपने सुन रखा है किसी से, because most percent of peoples will के पास जो नॉलेज आती है वो अलग अलग चैनल से आती है और वो आपको नहीं पता कि वो इन्फॉर्मेशन सही है कि गलत है। वो आपको तभी पता चलेगा जब आप उसको खुद से जानोगे। जब आपकी ना आंखों के सामने आ गया तब तो वो आपके पास सच क्या है वो तो पता चल गया। जब किसी और ने बताया तो that is not sure that कि that is thing और नॉट. ऑफिशियल वेबसाइट जो आप लोग चेक करोगे, लाइक जो आप लोग वेबसाइट्स जो चेक करते हो ऑफिशियल वेबसाइट्स को देखा करो, बिकॉज आप गूगल पे तो बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं, आप उन वेबसाइट्स को देखते हो तो उन वेबसाइट्स के ऊपर क्या होता है कि डाटा नया है कि पुराना है आपको पता ही नहीं है। आपने फ़ीस देखी कॉलेज की बारह लाख है, फ़ीस सबमिट करने का अट्ठारह लाख रुपये हो गया, काम ख़राब। काउंसलिंग पे सीट भी नहीं मिली, कॉलेज भी गया, प्लस पेनल्टी भी लग गई हमको। तो ये सब चीज़ों से सावधान रहना। एक एक गलती में सीट ले ली, ड्रॉप करनी पड़ गई तो पेनल्टी लग जाती है। ये सब चीज़ें होती हैं। सीट ले ली, एडमिशन नहीं ले पाए किसी भी रीज़न से, गलती आपकी हो या किसी की हो, ये नहीं सुनती गवर्नमेंट, ठीक है। सीट नहीं ले पाए तो आपकी गलती है, गलती फाइनली लास्ट में आप ही की निकलती है, बिकॉज आपने चीज़ों को सही से अंडरस्टैंड नहीं कर रखा होता है, आपने चीज़ों को सही से पढ़ा नहीं, समझा नहीं होता है। पढ़ लिया बस एक नज़र से देख लिया, ठीक है, बस दिमाग में फितूर चढ़ा है सीट लेने का, रास्ता चलने से देखना है हमको, मंजिल के बारे में बाद में सोचना है, पहले कैसे चलना है वो सीखना है हमको, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग थोड़ा सा टेक्निकल चीज़ें हैं ये काउंसलिंग की, तो इस चीज़ों को देखते हुए चलिएगा। स्मार्ट काउंसलिंग करेंगे तो डेफिनेटली मिल जाएगी। ACS के चैनल पे पूरी तरह से काउंसलिंग कराई जाती है। लास्ट ईयर भी काफ़ी बच्चों ने हमारे वीडियोस को देख के अच्छी सक्सेसफुल काउंसलिंग करी and plethora of students, like enormous number of students have got the seats by watching our videos. और ACS कुछ बच्चों की पर्सनल काउंसलिंग भी करता है जितनी हमारी कैपेसिटी है। लास्ट ईयर वन ट्वेंटी स्टूडेंट्स की करी थी, तो every person have got the seat last year in the year 2018। और इस बार भी अराउंड 200 स्टूडेंट्स की हम लोग काउंसलिंग कर रहे हैं। काफ़ी बच्चे हमसे ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो चुके हैं और रजिस्टर्ड हो रहे हैं। तो अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, आप एक मेंटर लेके चलना चाहते हो, जैसे कि हम अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए कोचिंग हायर करते हैं, तो ऐसे एक मेंटर लेके चलना चाहते हो तो आप ACS से जुड़ सकते हो, हम हमारी सर्विसेज हायर कर सकते हो एट, तो फिर हम आपकी काउंसलिंग करेंगे और definitely you will be getting a seat, ठीक है। और इसके बारे में ये नहीं सोचना है कि कौन सा कॉलेज मिलेगा, ये तो एक कॉमन सी चीज़ है, हम भी समझते हैं कि सभी पेरेंट्स को बेस्ट से बेस्ट चाहिए, तो जो बेस्ट मिल सकता है, जो आप डिजर्व करते हो अपने स्कोर पे, वो तो ऐसी डेफिनेटली आपको गिरा देगा। ओवर एक्सपेक्टेशन होगी तो हम आपको मना कर देंगे सर कि this is over expectation from you, you are not deserving this thing, ठीक है। बिकॉज बच्चे बहुत से हैं, 500 से ऊपर वाले बच्चों का भी एडमिशन नहीं हो पाता, सबके लिए अलग अलग रीजंस होते हैं। तो इस तरह से आप कर सकते हो। और एल्स अगर आप देख रहे हो कि इन बच्चों में काफ़ी ज़्यादा बच्चे ऐसे होंगे जो बीडी, जो इतने पैसे नहीं स्पॉन्सर कर सकते हैं for the private college and all, अगर उनका गवर्नमेंट में भी इसका स्कोर नहीं आ रहा है और प्राइवेट में जाना पड़ रहा है तो वो they are not capable to pay the higher fees. तो आप लोग क्या करो, आप लोग देखो कि भाई मेरे को डॉक्टर बनना था, तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ MBBS वाला ही डॉक्टर होता है। जैसे कि ट्रांसपोर्ट का व्हीकल है तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक ट्रांस ट्रेन, ये एरोप्लेन ही आपका एक ट्रांसपोर्ट है। Train is also a transport, car is also a transport, bike is also a transport, there are plenty, बहुत सारे व्हीकल्स हैं जो ट्रांसपोर्ट के अंदर आते हैं।
वैसे ही आपके ये कोर्सेज है, ठीक है, ये कोर्सेज तो एम्प्टी हैं, ये खाली हैं, यहाँ पे तो सिर्फ केवल नॉलेज है, जैसे एक बुक है इसके अंदर सिर्फ नॉलेज है, बट आप उसमें कितना समझते हो उस हिसाब से आपकी सक्सेस मिलती है आपकी। तो आप रुको नहीं, आप देखो कि I can take admission in B D S, B M S, B H M S, B S L P, B P T H, जिसके अंदर आपको मिल रहा है, बी नॉट, सबके अंदर जाके बी एन वाई एस के अंदर जिसके अंदर एडमिशन मिल रहा है वो ले ले अपनी कैपेसिटी से, एंड we, we do something, ठीक है। केवल सोचने से you will never get a success कि उसने ये किया तो हम ये करेंगे, वो उसकी लाइफ अलग थी, वो अलग है और आप अलग हो, ठीक है। So this is the way you have to do your counselling. It is very much sure that all the courses, जितने भी कोर्सेज हैं, बी चाहे बी डी एस हो, एम बी बी एस हो, उसकी एक फर्स्ट अलग से काउंसलिंग होती है, बाकी जितने भी कोर्सेज हैं सबकी काउंसलिंग तो आपके नीट के नंबर से होगी। तो कैसे काउंसलिंग करनी, कैसे सीट मिल जाए, ईजिली से मिल जाए कि आप किसी ट्रैप में मत आओ, गलत चीज़, गलत चीज़ों में मत जाओ, कोई पेनल्टी ना लगे और आप ईजिली सीट को ले लो। ये सब सही से समझ के ही आप काउंसलिंग पर उतरो और easily you will be getting a seat. हमारे वीडियोस को आप देखते रहो, हम आपको अच्छे से जितनी नॉर्मल लैंग्वेज में हम आपको समझाने की कोशिश कर सकते हैं हम समझाते हैं आपको। तो आप हमारे वीडियोस को देख कर समझो, टाइम टाइम पे हम आपको नोटिफिकेशंस भी देते रहेंगे। हमने बेसिकली सारे स्टेट्स के ऊपर, मैक्सिमम स्टेट्स के ऊपर वीडियोस बना दिए, आपके स्टेट्स में क्या क्या होने वाला है और आगे भी आप लोग को मिलता रहेगा इन्फॉर्मेशन। और इसके बाद भी अगर आपको घबराहट हो रही है और डेफिनेटली सीट चाहिए ही चाहिए, आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो उस कंडीशन में आप हमसे रजिस्टर्ड हो सकते हो। बट ACS क्या है कि लाइक आप जैसे मैक्सिमम पेरेंट्स सोचते हैं कि लाइक रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद हम रजिस्ट्रेशन कराएंगे देखेंगे, तो उसके बाद डियर पेरेंट्स ऐसा होता है ना कि वो टाइम बहुत प्रीशियस होता है, उसी टाइम पे काउंसलिंग भी होती है, बच्चों के फॉर्म भी फिल कराए जाते हैं और एक एक स्टूडेंट से और पेरेंट्स से बात करके इतना इतना टाइम देना, उनकी काउंसलिंग करना, that is very much not possible at that time, because घंटे तो चौबीस घंटे ही होंगे, चौबीस घंटे को हम कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं, इसलिए हम अपने रजिस्ट्रेशन पहले ही ओपन कर देते हैं और पहले ही ख़त्म हो जाते हैं। सो अभी फ़िलहाल तो हमारे रजिस्ट्रेशन ओपन है, अभी कोई सीट्स हैं तो अगर आप चाहें तो, तो अभी से रजिस्टर्ड हो सकते हो। और आपका जो सेकंड पार्ट का जो एग्जाम है, सेकंड लेवल का जो काउंसलिंग का हेडेक है, वो आप हमको दे सकते हो और we will definitely help you out और आप डेफिनेटली एक अच्छे कॉलेज तक पहुँच सकते हो। आप एक एग्जाम्पल लो, सपोज कर लो आप हमारे वीडियोस देख रहे हो, आप उससे भी वीडियोस देख के भी आप काउंसलिंग कर सकते हो। आपने फॉर एग्जांपल तीन सौ पचास का स्कोर है, आपने तीन सौ पचास पे काउंसलिंग करी, आपको पैकेज मिला एटी टू लाख रुपीज़ का। वही आपने हमसे एक्सपर्ट काउंसलिंग कराई तो हमने क्या कर दिया, उस पैकेज को बेस्ट छाट के दे दिया, मैंने आपको दे दिया सेवेंटी टू लाख रुपीज़ का पैकेज। तो आपने क्या किया, सीट तो आप भी ले रहे थे, लेकिन यहाँ से ACS से जुड़ने से आपने दस लाख रुपये का फ़ायदा भी कराया एट the same moment time. एक ही जगह पे आपको सीट दिला दी, आसानी से दिला दी, दस जगह आपको दौड़ना भागना नहीं पड़ा, परेशान नहीं होना पड़ा, चीज़ों से फंसना नहीं पड़ा, कोई पेनल्टी नहीं देनी पड़ी, जो चीज़ चाहिए थी आसानी से मिल गई। ठीक है, जादू तो नहीं करेंगे कि आपका स्कोर तीन सौ पचास है तो गवर्नमेंट में एडमिशन करा देंगे या कर्नाटक के कम फीस में करा देंगे, लेकिन आपके स्कोर पे जो होता है, हो सकता है ना, उसमें बेस्ट कर देंगे, इतना ACS आपके लिए कर सकता है। अदरवाइज वीडियोस देखते रहिए, वही पेरेंट्स रजिस्टर्ड होइए जिनको प्रॉब्लम हो रही है एक्चुअली, ठीक है, बाकी रजिस्ट्रेशन होने की जरूरत नहीं। इस, इस चैनल पे ही आपको इतना ज़्यादा कंटेंट मिल जाएगा कि आप अगर समझदार हो, चीज़ों को समझने की समझ है आपके अंदर, तो बिल्कुल आप जो है अच्छी काउंसलिंग करके you will be getting a seat from your side.
इसमें लाइक अगर मैं आपको ऑल भी ऑल द बेस्ट भी बोलूँ तो क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि नदी को अगर पार करना है तो तैर के ही पार करना पड़ेगा। तो ऑल द बेस्ट वेस्ट भी पीछे छोड़ जाते हैं। जो करना है, जैसे आपको जो भी एग्ज़ाम में जो भी स्कोर आएगा वो तो आपकी मेहनत से ही आएगा, ठीक है। कुछ भी करने से स्कोर तो नहीं आएगा, आपकी जो प्रोडक्टिविटी होगी वही ऐसे ही आएगा। तो काउंसलिंग अच्छे से करने के लिए अच्छे से समझे समझिएगा। और ये जो ज़्यादा लोगों से गलती होती है कि मैं यहाँ पे एडमिशन लूँगा, इस चीज़ इस महागलती को तो भूल जाइएगा, ठीक है। बिकॉज आपके सोचने से वो आपको कॉलेज नहीं मिलेगा। अगर आप उसको डिज़र्व करते हो और उसको लेने के लिए सही टाइम पे सही काउंसलिंग करते हो, भटकते नहीं हो इधर उधर, जहाँ पे सीट मिल रही उधर सीधे जाते हो, सही तरीके से सब चूज करते हो, एक छोटी सी गलती, एक सिग्नेचर, एक चॉइस सबमिशन ना करना, एक क्लिक ना करना, आपकी सारी काउंसलिंग ख़राब कर सकता है। तो गलती छोटी हो या बड़ी हो, गलती गलती होती है। गलतियों से बचने के लिए आपकी नॉलेज उतनी अच्छी होनी चाहिए। तो इस तरह से आप काउंसलिंग करिए, definitely you will be getting a seat. जिन बच्चों को नहीं मिलती MBBS में या नहीं ले पा रहे हैं, आप देखिए अदर कोर्सेज में। ऐसा जो आप लोग के अंदर माइंड के अंदर डाटा भरा रखा है ये सब कि ये कोर्स ख़राब है, ये कोर्स अच्छा है, ये कोर्स ख़राब है, ये कोर्स अच्छा है, ऐसा कुछ होता ही नहीं है यार, ठीक है। हर चीज़ में अल्टीमेट स्कोप है, बट अगर आपके अंदर दम है, अगर आपके अंदर स्कोप है तो सबके अंदर स्कोप है। अगर आपके अंदर स्कोप नहीं है तो स्कोप किसी के अंदर नहीं है। आप सक्सेस बाहर से चल के नहीं आती है, हमारे अंदर से निकलती है, ठीक है। सक्सेस जैसे फूल होता है ना तो उसके अंदर से खुशबू निकलती है बाहर, कहीं बाहर से जो खुशबू आती है वो आर्टिफिशियल होती है। तो don't take a artificial success in your life if you want to be a real successful person in your life. तो आपकी मेहनत के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। आज तक पिछले छः सात हज़ार दस हज़ार साल की जो भी हिस्ट्री है हमारे प्लानट की, जिसने भी लक्ष्य को पाया, अपने अब सक्सेस को पाया, कोई किसी भी श्रेणी का पर्सन हो, किसी भी कास्ट कोई भी हो, ठीक है, चाहे एनिमल भी क्यों ना हो, कोई इंसान की जगह पे, उसने अपनी मेहनत से पाया, ठीक है। Just by dreaming, just by illusion, सिर्फ सपने देखने से, सोच लेने से कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। करिए अच्छे से चीज़ों को, डेफिनेटली आपको सीट होपफुली आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। आज के लिए इतना ही। इस तरह से काउंसलिंग करनी है। काउंसलिंग आपका पाँच मई को एग्ज़ाम होगा, पाँच जून को रिजल्ट आएगा। जून के लाइक सेकेंड वीक के लास्ट से, ये थर्ड वीक से पहले से ही आप लोग के फॉर्म्स निकल आएंगे। उन वेबसाइट को देखते रहना, अपने अपने स्टेट के ऑल इंडिया कोटा के उन फॉर्म्स को देखना है, सही से करना है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करोगे, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओगे। काफ़ी लोग सिक्योरिटी मांगेंगे तो सिक्योरिटी आपको जमा करना होगा, कहीं पे ऑनलाइन सिक्योरिटी जमा करनी होगी, कहीं पे डीडी बना के लेके जाना होगा, जमा करना होगा। उसके बाद आप लोग की काउंसलिंग शुरू होगी। फिर काउंसलिंग में सबसे पहले क्या होगा, आपका ऑनलाइन चॉइस सबमिशन होगा। तो उस समय आपके पास पता होना चाहिए कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है, कौन से नहीं मिल सकता है। तो उस हिसाब से अपनी चॉइस फिलिंग करोगे। एक से दस ऑप्शन है, तो नंबर वन पे ये कॉलेज डालना है, नंबर टू पे डालना है, नंबर थ्री पे डालना है, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो आप लोग अपनी चॉइस फिलिंग करते हो। उसके बाद वो एक डाटा प्रोसेस करता है।
जो गवर्नमेंट रहती है एक डाटा प्रोसेस करते हैं अपनी तरफ से, एक लिस्ट निकालती है, फिर आप लोग का रिजल्ट आता है, उसमें आप लोग को अलॉटमेंट लेटर मिलता है, उसमें पता चलता है जिस बच्चे को सीट मिल गई वो अपना लेटर डाउनलोड करता है, जिसको नहीं मिली फिर वो नेक्स्ट राउंड के लिए निकल जाता है, ठीक है। उसको नहीं मिली, इसका बेसिक रीज़न ये था कि वो गलत लाइन में खड़ा था, उसको पता नहीं था उसको करना क्या है। जिसको मिल गया फिर वो अपना लेटर लेके अपने अपने कॉलेज को रिपोर्ट करते हैं, वहाँ पर फीस सबमिशन करते हैं। आप लोग का जैसे अलॉटमेंट लेटर आएगा उसके बाद मुश्किल से आप लोग को एक से दो दिन का टाइम मिलता है मैक्सिमम, दो दिन से ज़्यादा कहीं पे टाइम नहीं मिलता है। एक से दो दिन का टाइम मिलेगा, उस दो दिन के अंदर आपको कॉलेज में रिपोर्ट करके प्रॉपर प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है, फीस सबमिट कर देनी है, ठीक है। उसके लिए फ़ीस कैसे सबमिट करनी है, कैश तो लेते नहीं है, डीडी आप इतने कम टाइम में कैसे बनाओगे, तो ऑनलाइन आपके बैंक में पैसे होने चाहिए कि उतने टाइम के अंदर आप तुरंत आर टी जी एस कर दो, ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दो, और वहाँ पर पर्सनली रिपोर्ट करके आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा के फिजिकली अपना साइन वाइन करके अपनी सीट को सही तरीके से ले लो। जब आपके हाथ में लास्ट कॉलेज की रिसिप्ट आ गई तब आपका admission complete and full and final. फिलहाल अभी कॉलेज के पास कोई भी राइट्स नहीं रहेगा एडमिशन करने का, इससे कंफ्यूज मत होइएगा। जो भी काउंसलिंग होनी है वो सब जो है आपका सीबीएसई करती है पूरा अपना काउंसलिंग अपने अंडर से। तो ये सारा जो काम है आपका ये गवर्नमेंट का ही काम है, सारी काउंसलिंग गवर्नमेंट ही करेगी। फॉर्म फिल होना, ऑनलाइन सबमिशन, कॉलेज की फ़ीस सेट करना, ये सारा काम गवर्नमेंट का है। तो ये सब गवर्नमेंट ही सेट करेगी। तो अगर कोई ऐसा आपके पास ऐसी इन्फॉर्मेशन भी आती है कि ऐसे हो जाएगा, डायरेक्ट हो जाएगा, ये सब हो जाएगा, तो ये सब भी एक तरह का लाइक चीज़ें, इन चीज़ों को भी सब समझिएगा। बहुत से जाल हैं, तो आपको लास्ट तक पहुँचना है तो लगातार मेहनत करते रहना है, इधर उधर का सुनना है लेकिन उन्हीं उनको फॉलो नहीं करना है, उससे सुनना है, उससे कुछ निचोड़ना है, समझना है, फिर आगे चलना है, ठीक है। उनको एजली बस किसी ने बोला उसको ऐसे ही कर लिया तो फिर उसमें आपका क्या रह गया, ठीक है। तो फिर आप उसके लाइक कोई आप कोई मशीन थोड़ी ना कि जिसने चाबी भर दी आप ऐसे ऐसे चलने लगे, ठीक है। आपके अंदर इतनी समझ होनी चाहिए जो बोल रहा है उसको सुने सही से, फिर समझे, फिर अपने हिसाब से चीज़ चीज़ों को करें, ठीक है। तो इस वीडियो को भी बड़ा हो गया, तो स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर थोड़ा छोटा वीडियो बनाइए, लेकिन जब समझाते हैं ना तो एक्चुअली समझाना मेन चीज़ होता है और आपका समझना मेन चीज़ होता है, उसमें छोटा बड़ा चीज़ नहीं होती। अगर आप आधे घंटे के लेक्चर में सही से चीज़ों को समझ सकते हो तो मेरी भी मेहनत वसूल है और आपका भी इतना टाइम देना वसूल हो गया। अदरवाइज़ इस वीडियोस तो हम बहुत से देखते रहते हैं, हमने सीखा कितना और अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कितना किया, सक्सेस तो उसके ऊपर है ना दोस्त। चलो जी फिर आगे मिलते हैं और आगे के सेशंस में और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को देखते रहेंगे। तो अगर आपको ज़रूरत लगती है तो हम लोगों को कॉल कीजिएगा फॉर द काउंसलिंग गाइडेंस और हमसे रजिस्टर्ड हो जाइएगा। अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी फोकस करिए और आप हमारे वीडियोस भी सही से वॉच करके आपको मिल सकते हैं, अच्छी सक्सेस मिल सकती है। और ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें रहती हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन भेज सकते हो। जेन्युइन क्वेश्चन होंगे तो बिल्कुल जेन्युइन आंसर्स आएंगे, ज़्यादा जेन्युइन क्वेश्चन होंगे तो उसके ऊपर सेशंस भी होंगे। एंड ये जो नंबर्स है इसके ऊपर ये उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए जो ऑलरेडी हमसे रजिस्टर्ड हो चुके हैं या जो रजिस्टर्ड होना चाहते हैं, ये आप ही लोगों के लिए नंबर्स है। Thank you very much friends for giving you valuable time. Keep smiling और समझ को समझने की समझ बढ़ाइए। Thank you.